रादे रादे बच्चों कैसे हो आप सब आसा करते हूँ आप अच्छे होगे मैं आज आपको पढ़ाऊंगी बाइलोजी बाइलोजी में टोपिक लिया है सर्कुलेटरी सिस्टम सर्कुलेटरी सिस्टम यानि परिसंचरन तंत्र परिसंचरन तंत्र में क्या क्या है हर्ट है hallway heart means heart then blood minutes today study of heart मतलब हर्दय के अध्यान को क्या कहते है कर्डियो लोजी कार्डियो मीनस होता है हटलोजी मीनस होता है study study of heart कार्डियो लोजी study of blood की रूधीर का अध्यान रूधीर के अध्यान को होता है है methodology है学 medicine so theta blood low Nina Slots Story the study of blood study of blood क्या होता है method diplomacy आभण अब आते हैं weight of heart मतलब हृद्य का भार weight of heart मेल में कितना होता है और female में कितना होता है? मेल में जो हर्ट का वेट होता है वह होता है 300 ग्राम फिमेल में होता है 200 range मदलब में ज्यादा होता है और में थोड़ा कम होता है सरीर का जो हमारा हॢ़ और चो नहीं के भार का 0.45 पर और फिमिल में 0.40% होता है इसका मतलब क्या है मान लिजे अगर किसी आदमी का किसी हुमन का वेट है 100 kg तो 100 kg में जो हर्ट होगा उसका वेट होगा 450 g और इसी परकार फिमिल में होगा अगर वो 100 kg उसका वेट है तो उसका 100 kg के अंदर उसका होगा 400 ग्राम 400 ग्राम क्या होगा यह हर्ट का बेट होगा मतलब सरीर के बहार के चाल 0.40 परसेंट अब क्या है यह है यूट्रस यूट्रस मींज गर्भास से अब यूट्रस में यह क्या है फीटस फीटस को कहते है बुरून बुरून क्या होता है जब मतलब बेबी होता है चोटा सब बेबी पेटके उसको फिटस बोलते है बुरून अब गैस्टेशन पिरियड गैस्टेशन पिरियड को बोलते है गरभावस्ता काल इंगलिस में इसको गैस्टेशन पिरियड कहते है अब यह जो गैस्टेशन पिरिय 310, 315 days, dog में होता है 58 to 62 days, elephant में होता है 22 months, सबसे जदा जो गर्भावस्ता काल होता है वो होता है elephant में 22 months, rat में होता है 22 days, यह होता है gas station period कि किसमे कितना gas station period है मतलब गर्भा वस्ताकाल अब आता है study of circulatory system मतलब परिशंचरन तंत्र का अध्यन परिशंचरन तंत्र के अध्यन को कहते हैं एंजियो लोजी एंजियो लोजी उसको हिंदी में कहते हैं रक्त नली का विज्ञान अब है father of circulatory system परिशंचन तंतर के जनक्तूजे जश होगा है उसके होगा टान्स पराइटाब्स को ऊंगे अब अब आप किया है ये हमारा है हर्ट है अब आप जिस पोजिशन में आप सीधे खड़े होके देखो कि जो हमारा राइट है वह हर्ट का राइट पार्ट है और जो हमारा लेफ्ट है वह हर्ट का लेफ्ट पार्ट है एक है राइट औरिकल एक है लेफ्ट औरिकल एक है राइट बैंट्रिकल यह है लेफ्ट तो इंटिक्न जो ओपर का पार्ट है इसको हईं एकिसल्सराय और नीचा का पार्ट है उसको गहते हैं वह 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 होता है एच छेंबर इंस ह्यूमन के वह थै सोते हैं 4 1 2 3 4 अब यह यह हमारे हर्ट में एक दो valid और यह 1 2 यह भी हो मितलब जह राइट और और राइट वैंट कर इसमें कितने है wa उते हैं त्राइट करेंस में मतलब ऊंतल अब करका होता है ऐसे को свет यह गैते हैं मिटरल वॉल चीक है अब क्या होता है कि मैंडूला ओबलोगेटा मैंडूला क्या होता है जो ब्रेन रिफे Joint नीचला पार्ट मैंडूला उबलगेटा होता है किसी अगर किसी मान लिजिए किसी आदम के अक्शिडेंट हो गया उसके चोट गर्दन के पीछे लगी और उसका पीछे लगी गर्दन के मतलब ब्रेन के नीचे और पता चला कि उसकी जो धड़कने वह बंद होगी इसका नोड हैं एससे नोड जो होता है वह क्या करता है धड़कनों को उद्पन करता है और mówi ने तिर करता है मैंडूला उबलगेका जिए पर एसे नोड पर इफेक्ट पड़ेगा तो क्या होगा जो हर्दे की धड़कने हैं वे रुक जाएगे जिसके कान मनुस्य की मृत्त हो जाएगे अब यह क्या है एसे नोड कोई नीरो मस्कुलर फाइबर भी कहते हैं नीडियरो मतलब DNA होता है प्रे नीडिकेट करता है एसे नोड क्या होता है अधिक आए피शन, प्रेशल ऑदरी करेंगी पेस में करोता है घति प्रेर गति प्रेख हर दे की काम है हर्दय का मेन क्सटन भों क्वोर्ट को करना हर्दय का मेन फंक्षन है और जो है हमारा सरीर का जो मुख्या पार्ट है जो कभी भी राष्ट नहीं करता वह है है यह हर टाइम का अपना काम करता रहता है मतलब ब्लड पंपिंग करता रहता है हाँ अब एक एक ग्जाम्पल लेती हूं कि जैसे ब्लों होता हुआ है कि जैसे उसमें हम प्रेशर हवा डाल रहे है उसका क्या है प्रेशर बढ़ रहा है उसका आयतन भी बढ़ और साइज बढ़ता जाता है और उस पर यहाँ कि हवा निकाल दी तो उसकी साइज भी कम होता जाएगा इस तरीके ही प्रड़ का होता है blood pump हो रहा है इसका आयतन means volume कम हो रहा है जादा हो रहा है यही आयतन के कम जादा और हर्दे के कम पन करने का काम कौन करता है एक ही चीज है और हर्दे की दढ़कनों को उत्पन करता है यह मैंने बतायता है अगर मैंडूला ऑपलागेटा इसके क्या करता है हर्दे की जो धढ़कने है उसको नियनतित करता है है अगर मेंडूला ओमलागेटों को affect हो तो मतलब हर्दे की दढ़कनों को अच्छे से काम कर रहा है तो मनुष्य का जो हर्टबीट होगी वह कितनी होगी एक मिनट में 72 पर मिनट मतलब एक मिनट में 16 राने में अब बताते हूँ आपको दढकनों की दर मिन्स रेट ओफ हाट कि किसमें कितनी होते अडल्ड हो गी न्योबॉन बेबी हो गया फीटस हो गया एलिफेंट हो अधोगया बहिल हो गया अडल्ट में इसमें गौन बेबी इसमें होता है 90 को लिए फीटस नीवऑन बेबी को कहते हैं नवजाग सीशू फीटस को कहते हैं यहां पर मैंने आपको बिर्ण को बदाइए था How the fetus में होता है 110-160 पर मिनट एलिफैंट में क्या होता है 28 पर मिनट रेट में होता है 300-400 पर मिनट वेल में होता है 13-15 पर मिनट यह क्या होता है कि एक मीनट में 72 बार ऐडल्ट का 01 मिनट में 90 to 140 मिनट नियोबॉन बेभी का93 सो का 110 एक सो 160 पर मीनट क्या पीटर्स बुरून का अलिफैंट का 28 मतलब 一 मिनट में 28 बार यह इन का हाथी का नथ का हो गया एक मीनट में 300 से 400 पर मीनट यह रिषी च acompaобр पर मिनट मतलब एक मिनट में 13 से 15 बार यह उसकी हर्दे के दढ़गन होगी बच्चों जो मैंने आपको पढ़ाया आसा करते हूं कि आपको अच्छा लगेगा जो आपको अच्छा लगे वह भी बताना नहीं लगे वह बताना नहीं लगेगा तो और ज्यादा अच्छा सुध सब्सक्राइब करना और कुछ भी कमी हो अच्छा लगाओ तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना रादे रादे बच्चों करता हूं करता हूं करता हूं करता हूं हुआ हुआ है।